Hi my youtube family, कैसे हैं आप सब? आई होप आप सब बहुत ज़्यादा अच्छे होंगे और बहुत ज़्यादा हेल्दी होंगे। जो मेरे चैनल पे नए व्यूवर्स हैं, मैं सरबजीत आपका बहुत ज़्यादा स्वागत करती हूँ मेरे चैनल unique beauty ideas में। यहाँ मैं DIY लेके आती हूँ स्किन केयर से रिलेटेड और हेयर केयर से रिलेटेड और बहुत सारे प्रोडक्ट का मैं रिव्यू भी करती हूँ, जिसे देख के, जिसे यूज़ करके मेरी फैमिली बहुत ज़्यादा खुश है। आप भी मेरी फैमिली का हिस्सा बन जाए, चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल बटन को प्रेस कर ले। जब भी मैं वीडियो अपलोड करूंगी उसकी नोटिफिकेशन सबसे पहले आपके पास आ जाएगी। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ दो तरह की स्क्रब। स्क्रब जैसे कि आप जानते हैं स्किन के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होती है, बहुत ज़्यादा ज़रूरी होती है और स्क्रब आपको वीक में दो बार ज़रूर करनी चाहिए। जैसे कि मैं अपनी हर वीडियो में बोलती हूँ कि आपको स्क्रब वीक में दो बार ज़रूर करनी चाहिए, तो आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ कि आप घर पर ही किस तरह से टू टाइप से स्क्रब बना सकते हैं और यूज़ कर सकते हैं। रिज़ल्ट आपको सेम मिलेगा जिस तरह से कि आपको मार्केट वाली स्क्रब से मिलता है। स्क्रब क्यों ज़रूरी होती है हमारे फेस के लिए? वो हमारे फेस से dead skin cells निकालती है, वाइट हेड्स निकालती है, ब्लैक हेड्स निकालती है, आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाती है, आपकी स्किन जो टैनिंग आ जाती है उसे वो रिमूव करती है, स्किन को बहुत ही ज़्यादा चमकदार बनाती है। इसलिए स्क्रब करना बहुत ही ज़रूरी है। स्क्रब करने से क्या होता है कि हमारे फेस की जो गंदगी होती है वो निकल जाती है। जब गंदगी निकल जाती है तो पिंपल्स होने के चांस यहाँ बिल्कुल ख़त्म हो जाते हैं, उसके बाद पिंपल्स नहीं आते हैं। छोटे-छोटे अगर आपके फेस पे कुछ दाने भी हैं तो वो भी नहीं आते हैं स्क्रब करने से। लेकिन अगर जिनके बहुत ज़्यादा पिंपल्स हैं वो अपने फेस पे ये स्क्रब बिल्कुल भी यूज़ ना करें। वो क्या करें, खाली कॉफ़ी लें और उसमें नारियल तेल को मिक्स करें, उसके बाद अपने फेस की स्क्रब करें। इससे आपके जो पिंपल्स हैं वो छिलेंगे नहीं। जिस तरह से मैंने दो स्क्रब बनाई है, वो जिनके पिंपल्स नहीं हैं वो यूज़ कर सकते हैं, उनके फेस से सारी टैनिंग गंदगी निकल जाएगी। और जिनके पिंपल्स हैं वो माइल्ड सी स्क्रब बना लेनी है, जैसे कि मैंने आपको बताया है, कॉफ़ी में खाली कोकोनट ऑयल को मिक्स करके अपने फेस को सर्कुलर मोशन में घुमाते हुए मसाज करनी है। बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट हैंड से अपने हाथ का जो प्रेशर है ना वो फेस पे बिल्कुल नहीं आना चाहिए। धीरे धीरे करके आपने स्क्रबिंग कर लेनी है। उसके बाद आपने नॉर्मल वाटर से अपने फेस को क्लीन कर लेना है। जिनके पिंपल्स है ये मैं उनके लिए बता रही हूँ, उनको ज़्यादा अपने फेस के ऊपर रगड़ना छिलना नहीं है, ठीक है। और जिनके पिंपल्स नहीं हैं वो ये वाली स्क्रब यूज़ कर सकते हैं, बहुत अच्छे बेनिफिट्स मिलेंगे। जैसे कि मैंने यहाँ कॉफ़ी ऐड की है तो जो स्क्रब है वो आपकी स्किन वाइटनिंग करने का भी काम करेगी, क्योंकि कॉफ़ी में स्किन को वाइटनिंग करने के एजेंट होते हैं और इसमें एंटीऑक्सीडेंट भी होता है और कैफीन की मात्रा भी बहुत ज़्यादा होती है, जो हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा यूज़फुल होती है। वो हमारी स्किन से सारी गंदगी को रिमूव करती है, स्किन को बहुत ज़्यादा ग्लोइंग और हेल्दी बनाती है और निखार देती है। जैसे आप देख सकते हैं मैंने आज स्क्रबिंग की है, फेस पे एक आपको अलग ही ग्लो नज़र आएगा। इसी तरह से अगर आप वीक में दो बार स्क्रबिंग करते हैं तो आपकी फेस की सारी गंदगी निकलती जाएगी और आपकी स्किन बहुत ज़्यादा वाइट भी हो जाएगी, ग्लो भी करेगी और साथ साथ में आपकी फेस पे कोई भी पिंपल्स, दाग धब्बा, pigmentation, melasma, hyperpigmentation कुछ नहीं रह जाएगा अगर आप वीक में दो बार स्क्रब करते हैं तो। स्क्रब बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट रोल अदा करती है फ्रेंड्स हमारी स्किन के लिए, हमारी स्किन को क्लीन करने के लिए। इसीलिए आपने वीक में दो बार इसे ज़रूर करना है, बिल्कुल भी स्किप नहीं करना है। जैसे कि आपने यहाँ पे मंडे को स्क्रब की है तो उसके बाद आप थर्सडे को कर सकते हो। इसी तरह से आप वीक में दो बार स्क्रब करते हैं तो आप देखोगे आपकी फेस में दिन बर दिन बहुत ज़्यादा चमक आ जाएगी, आपकी स्किन से जितनी भी टैनिंग है निकल जाएगी, स्किन की जो अंदर जो आपकी रियल स्किन है ना वो बाहर आएगी। क्योंकि प्रदूषण की वजह से, सन टैन की वजह से, pigmentation की वजह से जो हमारी स्किन है ना वो उसका कलर चेंज हो जाता है। हमारी स्किन जो नेचुरल स्किन होती है वो उसके नीचे ढक जाती है, परत आ जाती है उसके ऊपर। तो जब आप स्क्रब करते हो तो वो परत रिमूव होती है। जैसे वो परत रिमूव होगी आपकी स्किन नेचुरल जो आपकी रियल स्किन है वो बाहर आएगी। जिस तरह की मैं यहाँ पे वीक में दो बार ज़रूर स्क्रब करती हूँ और मैं ज़्यादा यहाँ मार्केट वाली तो नहीं लेती हूँ, मैं इसी तरह से घर पर बना के इसे यूज़ कर लेती हूँ। सेम रिज़ल्ट मिलता है। मार्केट से लेने जाओगे एक्सपेंसिव हो सकती है और आपको हो सकता है शूट भी ना करे क्योंकि कुछ तो केमिकल उसमें ज़रूर होगा। इसीलिए ये बहुत ही नेचुरल है, इसमें कुछ भी केमिकल नहीं है। ये हर स्किन टाइप्स वाले लोग इसे यूज़ कर सकते हैं। ये आपकी स्किन को बहुत ही ज़्यादा यंग बनाती है, स्किन को टाइट करती है और आपकी स्किन पे एक ग्लो देती है। तो चलिए फ्रेंड्स देखते हैं कि ये मैंने जो दो तरह की स्क्रब बनाई है, एक तो मैंने बनाई है नॉर्मल स्किन वालों के लिए जो हर स्किन टाइप्स के लोग यूज़ कर सकते हैं, और एक मैंने बनाई है जिनकी बहुत ज़्यादा pigmentation स्पॉट्स रहती है उसे जल्दी से ठीक करने के लिए, जो आपके फेस से pigmentation, hyperpigmentation, स्पॉट्स, दाग धब्बों को बहुत जल्दी से ठीक करेगी, क्योंकि इसमें जो इंग्रेडिएंट मैंने ऐड किए हैं ना वो इसी पे वर्क करने वाले हैं, वो दाग धब्बों पे ही वर्क करने वाले हैं। तो चलिए हम जल्दी से देख लेते हैं कि ये स्क्रब मैंने किस तरह से बनाई है, कैसे आपको अप्लाई करना है वो भी मैंने आगे वीडियो में बताया है, तो वीडियो को बिना स्किप किए पूरा देखना है। तो चलिए हम स्टार्ट करते हैं वीडियो।
आज मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूँ दो तरह की स्क्रब जिसे यूज़ करके आप अपने फेस को बहुत ज़्यादा ग्लोइंग बना सकते हैं।
स्क्रबिंग ना केवल आपकी स्किन को हेल्दी रखने में मदद करती है, बल्कि ये आपके फेस को टाइट भी करती है, जिससे आपको ग्लोइंग स्किन के साथ साथ दाग धब्बों से छुटकारा मिलता है। तो सबसे पहले हम जो स्क्रब बनाने वाले हैं वो हर स्किन टाइप्स के लोग यूज़ कर सकते हैं। सबसे पहले मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ कॉफ़ी पाउडर। ये मैंने टू रुपीज़ वाला पाउच लिया है। इससे आपकी दो टाइम की स्क्रब बन के रेडी हो जाएगी। आप चाहें तो दो पैकेट भी डाल सकते हैं अगर आप ज़्यादा दिन के लिए बनाना चाहते हैं। आप इसे सेवन डेज़ तक स्टोर कर सकते हैं, उससे ज़्यादा आपको यहाँ स्टोर नहीं करना है। कॉफ़ी स्क्रब के पता कितने फ़ायदे होते हैं। कॉफ़ी में ना कैफ़ीन की अच्छी मात्रा होती है। कॉफ़ी स्क्रब का इस्तेमाल ब्लड फ्लो को बढ़ाने में आपकी मदद करता है। इसके अलावा ये सेलुलाइट की जो मौजूदगी होती है हमारी स्किन में उसे कम करता है और आपकी स्किन को टोन भी करता है। कॉफ़ी स्क्रब लगाने से ना सन स्पॉट, शाइयाँ, फाइन लाइंस और झुर्रियाँ जो होती हैं उससे आपको छुटकारा मिलता है। कॉफ़ी स्क्रब जो होती है वो बहुत ही बेहतरीन नेचुरल ब्यूटी ट्रीटमेंट है, तो इसीलिए मैं यहाँ पे स्क्रब बनाने के लिए कॉफ़ी यूज़ कर रही हूँ। वन टेबलस्पून मैं यहाँ पे शुगर ले रही हूँ। इसे मैंने ना पीस लिया था मिक्सर में, आप देख सकते हैं बहुत ही इसका फाइन सा ना पाउडर बन गया है। तो आपने भी इसी तरह से इसे मिक्सी में ग्राइंड कर लेना है। चीनी जो होती है चाहे हमारी बॉडी के लिए, हेल्थ के लिए बिल्कुल भी अच्छी ना हो, लेकिन ये हमारी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है। ये हमारी स्किन को ना एक्सप्लोरेट भी करती है, dead skin cells को भी निकालती है और ना हमारी स्किन में जितनी भी गंदगी होती है उसे ये निकाल देती है। तो इसलिए ये स्किन के लिए तो बहुत ही ज़्यादा अच्छी मानी जाती है। चीनी जब आपके फेस से पूरी गंदगी निकाल देगी, dead skin cells निकाल देगी, तो जिस वजह से आपके पिंपल्स होते हैं ना, तो वो पिंपल्स होने भी रुक जाएंगे। क्योंकि अगर आपके फेस पे गंदगी रहती है, dead skin cells रहती है, तो इसी वजह से आपके फेस पे पिंपल्स आते हैं। अगर आप इस तरह से स्क्रब करते हो, देखिए मैंने बहुत सारी वीडियो में आपके साथ यही शेयर किया है कि वीक में दो बार आपको ज़रूर स्क्रब करनी है। तो क्यों करनी है वो तो मैं आपको बता ही देती हूँ, बट आज भी मैं अच्छे से आपको क्लियर पूरे विस्तार से बताऊंगी कि क्यों करनी है। क्योंकि ये आपके dead skin cells को निकालती है, वाइट हेड्स को निकालती है, ब्लैक हेड्स को निकालती है, ब्लड सर्कुलेशन को ठीक करती है, आपको ग्लोइंग स्किन देती है, आपकी स्किन में एक हेल्दी चमक रहती है। इसीलिए आपको वीक में दो बार स्क्रब ज़रूर करनी चाहिए। इससे आपके फेस पे दाग धब्बे भी नहीं रहते हैं और साथ-साथ में पिंपल्स भी नहीं होते हैं। वन टेबलस्पून मैं यहाँ पे राइस पाउडर ऐड कर रही हूँ। राइस पाउडर आप घर पे भी बना सकते हैं, बहुत ही इजी होता है बनाने में और मैंने बहुत सारी वीडियो में बताया भी है, आज भी बता देती हूँ। आपने क्या करना है, टू टेबलस्पून राइस लेने हैं, मिक्सी में ग्राइंड करने हैं। इस तरह से आपका पाउडर बनके एकदम रेडी हो जाएगा, आप देख सकते हैं।
बहुत ही मैं सामने से दिखा दूँ, बहुत ही बारीक पाउडर बन जाता है मिक्सी में ग्राइंड करने से। तो ठीक है, ये आपका राइस पाउडर हो गया। वन टेबल स्पून मैंने यहाँ पे राइस पाउडर ऐड कर लिया। तो राइस पाउडर आपकी स्किन पे किस तरह से वर्क करता है, राइस पाउडर जो होता है dead skin cells होते हैं उसे तो हटाता ही है, साथ साथ आपके जो ओपन पोर्स होते हैं ना उसको भी कम करने का काम करता है। स्किन को ब्राइट भी बनाता है, साथ साथ में स्किन को टाइट भी करता है। तो इसीलिए मैंने यहाँ पे राइस पाउडर ऐड किया है। अब आपने क्या करना है, आपने लेना है वन टेबलस्पून भरकर कोकोनट ऑयल। देखिए यहाँ पे इंग्रेडिएंट आपने ध्यान रखने हैं, मैंने कौन से इंग्रेडिएंट कितनी क्वांटिटी में डाले हैं उसी क्वांटिटी से डालेंगे तब आपकी ये स्क्रब बनेगी। अगर कोई भी इंग्रेडिएंट ज़्यादा कम हो गया तो थोड़ी सी स्क्रब में गड़बड़ी आ सकती है। तो इंग्रेडिएंट का आपने बिल्कुल ध्यान रखना है। नारियल तेल को डाल के आपने इस तरह से मिक्स करोगे तो आपकी बहुत ही अच्छी स्क्रब बन के रेडी हो जाएगी। इसी तरह से आपकी भी स्क्रब बननी चाहिए, ज़्यादा गीली नहीं होनी चाहिए। नारियल तेल के बारे में कौन नहीं जानता है। नारियल तेल जो होता है वो आपको सनबर्न से जो आपकी स्किन जल जाती है उसे रिपेयर करने का काम करता है, स्किन की ड्राइनेस को ख़त्म करता है, स्किन का ग्लो बढ़ाता है, एक्ने को दूर करता है। अगर आपके चेहरे पे झुर्रियाँ आ गई हैं, फाइन लाइंस आ गई हैं तो उसे भी ये कम करता है। बहुत ही वेज में आप नारियल के ऑयल को यूज़ कर सकते हैं और इसको आप फुल बॉडी पे भी अप्लाई कर सकते हैं, फुल बॉडी की भी आप स्क्रबिंग कर सकते हैं। आप देखोगे आपके हाथों में टैनिंग भी आ जाती है। अगर आप इस तरह से स्क्रब करते हो ना तो सारी टैनिंग आपके हाथों से निकल जाएगी। आप इस तरह से कोई खाली कंटेनर ले लें और उसमें इसे डाल के रख लें। इसे ज़्यादा बना के आप स्टोर ना करें क्योंकि ये बिल्कुल भी प्रिजर्वेटिव नहीं है तो ख़राब हो सकती है। एक वीक के लिए आपकी हो गई है क्योंकि इसे आपने टू टाइम यूज़ करना है, उसके बाद आप न्यू बना लें। ठीक है, ये हमारी स्क्रब नंबर वन रेडी हो गई है। इसे हर स्किन टाइप्स के लोग यूज़ कर सकते हैं, बट जिनके पिंपल्स हैं फेस पे या फिर छोटे-छोटे दाने हैं तो वो अपने फेस पे इसे अप्लाई ना करें। उनके लिए ये स्क्रब बिल्कुल भी नहीं है क्योंकि इसमें हमने चावल चीनी ऐड की है तो उसमें छोटे-छोटे पार्टिकल्स होते हैं, उससे आपके पिंपल्स या फिर फेस पर अगर दाने हैं तो वो छिल सकते हैं। पिंपल्स जिनके फेस पे हैं बिल्कुल ना यूज़ करें। बाकी जिनके फेस पे दाग धब्बे, pigmentation, hyperpigmentation, spots, melasma, किसी भी तरह के दाग हैं, ब्लैक हेड्स हैं, वाइट हेड्स हैं, वो इसे यूज़ कर सकते हैं। अब हम बनाएंगे अपनी scrub number two. Scrub number two बनाने के लिए हमें सबसे पहला जो इंग्रेडिएंट चाहिए, जैसे कि मैंने आपको पहले भी बताया था कि चीनी, चीनी तो हमारे स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी होती है।
और इसके फ़ायदे भी मैंने आपको पहली वाली स्क्रब में बता दिए हैं, तो अभी मैं ज़्यादा नहीं बताऊंगी, आपको नॉलेज मिल चुकी है। तो यहाँ मैंने वन टेबल स्पून यहाँ पे चीनी ले ली है। नेक्स्ट मैं यहाँ ऐड कर रही हूँ a pinch of wild turmeric. Wild turmeric के कितने फ़ायदे होते हैं वो तो आपको पता ही है आपकी स्किन के लिए। वाइल्ड टर्मरिक जो होती है आपके फेस पे जो पिंपल्स होते हैं उसे हटाती है, दाग धब्बों को कम करती है, स्किन को चमकदार बनाती है। ये क्लेंजर के रूप में बहुत ही अच्छा वर्क करती है। ये आपकी स्किन की जितनी गंदगी होती है उसे निकाल देती है। और hyperpigmentation melasma वाले स्किन के फेस पे बहुत ज़्यादा स्पॉट्स हो जाते हैं, वो इसे यूज़ करते हैं तो वो आपके फेस से डार्क स्पॉट pigmentation को भी रिमूव करती है। मैं जो यहाँ पे नेक्स्ट इंग्रेडिएंट ऐड करने वाली हूँ वो है नारियल का तेल। ये आपकी स्किन के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, स्किन की ड्राइनेस को ख़त्म करता है, स्किन को बहुत ज़्यादा सॉफ्ट बनाता है, मुलायम बनाता है। जो हमारी स्किन में फाइन लाइन्स रिंकल्स आती हैं उसे भी ये हटा देता है। तो आप ये देख सकते हैं इस तरह से आपकी स्क्रब एकदम बन के रेडी हो जानी चाहिए और इसी तरह से आपकी स्क्रब बनानी है। और इसे भी आप वन वीक तक बना के रख सकते हैं, उससे ज़्यादा आप यहाँ पे स्टोर नहीं करेंगे। इस तरह से बना के आपने एक अच्छे से खाली कंटेनर में इसे डाल लेना है। वीक में दो बार यूज़ कीजिए, ख़त्म हो जाए फिर बनाइए, आपको बहुत अच्छा फ़ायदा मिलेगा। मार्केट से भी अच्छी स्क्रब है ये। अगर आप मार्केट से भी स्क्रब लेते हो तो वो आपको बहुत ज़्यादा एक्सपेंसिव हो सकती है, बट ये आप घर पे बना के सेम वर्क करेगी, आपकी dead skin cells निकालेगी, वाइट हेड्स, ब्लैक हेड्स, जिस तरह की मैंने वीडियो में बताया है, साथ साथ में फेस को बहुत ज़्यादा ग्लोइंग भी बनाएंगी। तो चलिए आगे वीडियो में देखते हैं कि आपको स्क्रब किस तरह से यूज़ करनी चाहिए।
स्क्रब करने से पहले फ्रेंड्स आपने अपने फेस को ना गीला कर लेना है। गीला करने के बाद आपने इसकी थोड़ी थोड़ी क्वांटिटी लेके अपने फेस पे सर्कुलर मोशन में घुमाते हुए स्क्रब करनी है। जिनके फेस पे पिंपल्स नहीं है, दाने नहीं है, वो ये वाली स्क्रब करें। और ये दोनों ही स्क्रब जो है ना, जिनके पिंपल्स नहीं है उन्हीं ने करनी है, जिनके पिंपल्स है वो बिल्कुल ना करें, उनको मैंने वीडियो में पहले बता दिया है वो कैसे कर सकते हैं, ठीक है। और इसे आपने सर्कुलर मोशन में घुमाते हुए नोज़ के बगल में भी, जैसे कि बहुत ज़्यादा डेड स्किन आ जाती है बहुत जन के नोज़ के बगल में, लिप्स पे भी कर सकते हैं। लिप्स के ऊपर जो आपके डेड स्किन होगी वो निकल जाएगी और आपके लिप्स भी बहुत ज़्यादा पिंक हो जाएंगे, सॉफ्ट हो जाएंगे। धीरे धीरे करके आपने सर्कुलर मोशन में घुमाते हुए अपने हाथ का यहाँ प्रेशर नहीं देना है, खाली सॉफ्ट हैंड से, बहुत ही जेंटल हैंड से फेस की स्क्रबिंग करनी है। टू टू थ्री मिनट्स आपने स्क्रबिंग करनी है। उसके बाद आपने नॉर्मल वाटर से अपने फेस को क्लीन कर लेना है, फेस को ड्राई कर लेना है। उसके बाद आपने कुछ भी मॉइस्चराइज़र ज़रूर अप्लाई करना है। ये तो हो गई हर स्किन टाइप्स के लोग जो यूज़ कर सकते हैं स्क्रब। जिनके फेस पे दाग धब्बे भी नहीं हैं उन्हें भी ज़रूर वीक में दो बार स्क्रब करनी चाहिए, वो ये वाली स्क्रब कर सकते हैं, ठीक है। उसके बाद जिनके फेस पे दाग धब्बे हैं, pigmentation है, melasma है, उन्होंने क्या करना है, अपने फेस को ऐसी तरह से गीला कर लेना है और इसकी क्वांटिटी थोड़ी थोड़ी लेके अपने फेस पे सर्कुलर मोशन में घुमाते हुए मसाज करनी है, हाथ का प्रेशर बिल्कुल नहीं देना है, बहुत सॉफ्ट हैंडों से फेस की मसाज करनी है, टू टू थ्री मिनट्स तक मसाज करनी है। उसके बाद नॉर्मल वाटर से अपने फेस को क्लीन कर ले। और यहाँ पे जो मैंने हल्दी यूज़ की है ना, हो सके तो प्लीज़ आप वाइल्ड टर्मरिक ही यूज़ करें, ये फेस पे बिल्कुल भी स्टेन नहीं छोड़ती है। दूसरी हल्दी जो होती है फेस पे स्टेन छोड़ देती है। तो इसी तरह से इसे अच्छे से आपने स्क्रबिंग करके फेस को वॉश करके अपने फेस को अच्छे से सुखा लेना है। सुखाने के बाद आपने मॉइस्चराइज़र और सनस्क्रीन अप्लाई कर लेना है और वीक में आपने दो बार इसी तरह से स्क्रब करनी है। आप देखोगे आपके स्किन पे जो चमक आने वाली है, जो निखार आने वाला है, आप खुद नोटिस करोगे। सो फ्रेंड्स, आप इसे यूज़ कीजिए, क्या रिजल्ट आते हैं कमेंट सेक्शन में आके आपने फीडबैक ज़रूर देना है और चैनल को लाइक share subscribe करना बिल्कुल नहीं भूलना है और शेयर ज़्यादा से ज़्यादा करना है। सो मिलते हैं मेरे नेक्स्ट वीडियो में। Till then bye and love you friends.